खबर दिल्ली से हैं जहां केंद्र सरकार ने वित्वर्ष 2022 और तेहिस के लिए केंद्रिय बजट पेश कर दिया है। केंद्रिय बजट 2022 की अलोचना करते हुए कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता मलिका अर्जुन खंडगे ने केंद्र पर कटाक्ष किया और कहा कि ये अर्जुन और द्रोनाचारिय का बजट है ना कि एक लव्वे के रूप में ये केवल अमीरों के लिए हैं और गरीबों के इस साल का बजट है दो आजार पाविस्का एए बजट सिर्फ अमीरों के लिए है इसमें गरीबों के लिए कुछ भी नहीं है और उन्होंने एकवी कोट किया मैं सुन रहा था कि महभारत का कोई एक कौट उन्होंने सुनाया था कि मैं समझता हूँ एक महभारत में दुरणाचारे और अरजुन की बज़ेट है एक लब एक ही नहीं तो मैं यहीं कहूंगा कि गरीब की बज़ेट यह और इस बज़ेट से किसी को फायदा होने वाला नहीं है जो पिछले के चीजे थे उसको रिपीट कर रहें एवन क्रिप्टी करणसी का भी उन्होंने जिक्र किया जिसके बारे में कोई ख कि बज़ेट गरीबों के लिए कुछ भी नहीं है बज़ेट केवल अमीरों के लिए है गरीबों के लिए कुछ नहीं है कहा इस बज़ेट में पिछली चीजों को रिपीट किया गया है